हेलो फ्रेंट वेलकम टू गगंतीव किचन आज में आपके लिए लाई हूँ चॉकलेट ओर्यो बिस्किट केक जिसको हम बहुत ही कम इंगिडिन के साथ घर पे पानी से कैसे बनाते हैं वो देखेंगे इसके लिए ना ही आपको किसी अवन की जुरत है ना ही बेकिंग सोटा लिए इन्विकिंग पार और नहीं किसी एक्स्रा समान की पस हम दो इन्विडिन के साथ इसको घर पे किस दणा से बनाते हैं तो चलिए देखते हैं इसलिए मैंने सबसे पहले फ्रेंट दो औरियो ऑ्रियो बिस्केट के पैकेट लिया है एक गाई गग less एक सब़से पहले हम क्या करेंगे इस को इसमें चोलन ईल्ग का लेंगे के नाइब क्या Stack तो जैसे आपको पता है आज के lockdown की चल रहे हैं तो इन दिनों में आपको हर समान market में असानी से नहीं मिलता तो इस इन दिनों में आप इस तरह के केक को घर पे बना के अपने बच्चे और family के अंदर जरूर उनको खिलाएं जिसे उनको भी बहुत अच्छा लगेगा तो यह एक बनाना बहुत ही इजी है आपको कोई बहुत एक्ष्टा समान की जुरत नहीं है सिर्फ दो इंगिडिन के साथ आप इसको घर पर कैसे बना सकते हैं वह उसकी रेश्पी आज में आपके साथ शेयर कर रहे हूं सबसे पहले आपने सारे बिस्कृट्स में से जो क्रीम है उसको अलग बावल में निकाल लेना है अब इसको हम साइट पर रख देंगे अब इस बिस्कृट्स को हम एक विक्षर जार के अंदर डाल के इसका एक फाइन पाउडर बना लेंगे पाउडर बना लेंगे पाउड यारिकिया कोई के लिए प्रूल साथ मेरे गार बयायं कि लेट मै 1995, अर्ति पॉडर के लिए दूडा है , जैसे आपको सब्सक्राइब मितां उजरी के लिए इस हमँ इस 것으로 भी होते हैं मैं थीवे नहीं मिल्कु ठंडा झुकन हमें, डूद का यह से टाली है। जैसे हमें इस लेको सैंटी गोणा मुद्ट हैं, रहेता है। दूद को आप मिक्सर कतना हैं, आप यह को समय के समय Dog है। जो डूर ढालते टाम से इसका ध्यान रखेगा जो हमको इसकी consistency है बहुत ज्यादा पतली और बहुत ज्यादा गाड़ी नहीं चाहिए इस तरह से आपको मिक्स करते हुए दिखा यह देखे आपको दिख रहा है कि इस कंसिटेंसी तक आपको इसको मिक्स करना है अब इसमीज यह हमारे रेडी हो गया है अब फ्रेंड मैं एक एक टिल लूँगी इसको सबसे पहले हम ग्रीश कर लेंगे किसी भी कुकिंग वाइल और ब्रस की Fleisch से इसकोALK कर लेंगे और साथ ही में हम एक ऐसके बाइए यह के का जो पेपर आता है इसको हम लगा लेंगे आर इसको को यह हलका सा ग्रीश कर लेंगे इस से हमारे जो केक है पहत ही इसमें से वैसे तो आपका आपका पोनन चाहते चारई हम को करना है था थाट धाल जाएगा अब हमने ये जो अपना पुरा बैटर है इसको ईदर पोसर करेंगे और है उसे तरह से इसको होका हाथ से टेप करके हम इसको इसका सो डोटल का हाफ ही हम इसके अंदर back बार में डालेंगे और इस हाफ का जो बाद में यूज़ करेंगे जैसे आपको दिख रहा होगा कि अभी ये मेरा पूरा बेस में नहीं पूरा कवर हुआ है तो इसी तरह से इसकी हेल्प से हम इसको फैला लेंगे अब हम हम क्या करेंगे इसकी लिए फ्रेंड समने कडााई लेंगे एक कडाई के अंदर हम इसकी जैक के अंदर आ ये मैंने एक State लिया है और एक सेटेट ग्लास पानी इसके अंदर गरम होने के लिए ये आप इसको रख देंगे और इसको साथ हम कवर कर देंगे कवर करतेये टाम, यह एक कपड़े लिया है और इसको इसके अंदर अच्छी तरह से कवर कर देंगे साथ ही में हीतले इसके साथ ही हम एक बेटर ही एक बाध के इसको तहला से ऑड़ करत 25ड अब भोड़ बश्मृटे अब हमारे इसके अब लोग जाएगा और हमारा केक perfectly cook हो जाएगा यह देखे फ्रेंट पांच मिन के बाद आपको दिख रहा होगा कि केक हमारा ready हो गया है अब जो हमने विसमें से क्रीम अलग करी हुई थी अब इस क्रीम को एके करके इसके उपर set कर देंगे जिस तरह से आपको दिख रहा है इसी तरह से carefully आप इसको इसके अंदर एके करके अच्छी तरह इसकी पूरी layer एक बना दीजिए फिर डियान रखें कि इस टेम जो आपकी कडाई है थोड़ी गर्म है तो थोड़ा सा carefully इस प्रोसेस को कीजिएगा अब इसके बाद जैसे आपको दिख रहा है यह हमारी क्रीम की layer पूरी होगी है अब इसके बाद जो हमने बाकी का जो हाफ बैटर रखा हुआ था उसको हम अच्छी तरह इसके प्रॉपर त्रिके से पूर कर देंगे जिससे जो यह हमारी क्रीम वारी layer है वो पूरी cover हो जो इसके अंदर बचा हुआ बैटर था वह भी हम इसके अंदर डाल देंगे और एक अब इसके बाद हम इसको दुबारा हम 10 मिंट के लिए दुबारा हम इसी तरह से कवर करके कुक होने के लिए रख देंगे इस टाइम फिरम जो हमारी gas है वो low to high के बीच में है मीडियम पे है तो हम 10 मिंट के बाद इसको चेक करते हैं कि हमारा जो केक है वो बन गया है या नहीं अब इसको हम एक टुथपिक की हेल्ट से चेक करेंगे कि हमारा केक रड़ी हो गया है तो अब इसके बाद हम इसको निकालके इसको हलका सा ठंडा होने तक का बेट करेंगे और इसके बाद एकनाइब की हल्चे आप इसके जो एजिस हैं कूने हैं इसको अलग कर ले वैसे तो आपको बहुत जरूरी नहीं है पर तब भी अगर आपको लगता है तो इसको हल्का इसको रांडाउन करके इसमें से इसको अलग कर लें जिसे हमारा जो केक है वो पेट पे असानी से निकल जाए इसको अपको जैसे दिख रहा होगा कि यह मेरा केक बिल्कुल रडी हो गया अब इसके उपर जो हमने गाशन पेपर लगाया था इसको हम इसमें से अलग कर लेंगे यह देखिए लग रहा ना बिल्कुल मज़िदार आ रहा है ना मूह में पानी तो इसके उपर हम इसको इसको हम अच्छी तरह से स्प्रेट कर देंगे और इसके बाद इसको हम नाइफ की हम से इसके जिस तरह की शेप आपको चाहिए उस तरह की शेप में आप इसको कट कीजिए उमीद करते हूं कि आपको यह मेरे केकी रेस्पी पसंद आई होगी अगर आपको यह मेरे केकी र recipe बेंवेल तियू, THANK YOU!